इसके राजपूत मैटमेटिक्स चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आप लोगों को एडवांस मैट का एक जो टाफिक है हमारा इकाई का अंक ग्याद करना तो उसको सिखाएंगे तो आप लोग सीखेंगे बिलकुल इजी तरीके से देखिए कैसे कोई भी संख्या लिख लेते हैं तो इसका इकाई का अंक क्या होता है जैसे इसमें तो ये एकी मतलब संख्या थी तो लास्ट वाला इसका है इकाई का अंक हो गया जैसे कोई अधर संख्या होती चार तीन दो प्लस तीन चार पांच प्लस दो तीन एक अगर आपसे पूछता है इसमें इकाई का अंक क्या होता है तो हम क्या करते लास्ट वाले अंक जोड लेते पांदो साथ और साथ और एक आठ इस प्रकार से हमारा ये इकाई का अंक निकल कर आ जाता है ठीक है इसी प्रकार से हम किभी जंख्या में अगर जोड का सवाल है तो उनके हम लाश्ट के अंक पो जोड़ लेंगे और इकाई का अंक प्राप्त कर लेते हैं ठीक है इसी प्रकार से अगर कोई गुणा का सवाल है और उसमें भी हमें इकाई का अंक प्राप्त करना है तो देखिए कैसे प्राप्त करेंगे इसमें भी इकाई के अंक की गुणा कर देंगे तिन दूनी छे इस प्रकार से इकाई कांग हमारा जो है छे आ गया इसी प्रकार से अगला सवाल देखेंगे जब हमारे पास होता है जैसे हमने लिखा 25 गुड़े में 51 गुड़े में 46 गुड़े में 5 और 2 गुड़े में आपका ऐसे लिख दिया अब आप से पूछेगा इकाई कांग और देखिए तो इसमें बिल्कुल हम इजी तरीका बताएंगे जब किसी जब किजी जंख्या का इकाई कांग 5 हो और इसके दात में इकाई के अंग पे कोई जंख्या अगर समाती है कोई संख्या अगर समाती है तो उसका पूरी संख्या का जो इकाई कांग होगा वो हमेशा 0 होगा 0 कैसे होगा क्योंकि हम 5 की गुणा जब किसी भी सम संख्या से करेंगे तो उसमें हमेशा हमें इकाई कांग 0 प्राप्त होगा और इस 0 की गुणा किसी से भी कर देंगे तो हमें इकाई कांग हमेशा 0 ही प्राप्त होगा ठीक है और अब इस प्रकार से जैसे कोई आभाज संख्या या बितम संख्या की सीरीज होती है जैसे 91 गुड़े में 93 और गुड़े में 95 गुड़े में 97 डाट डाट इस प्रकार की अगर कोई संख्या चलती है कोई सीरीज चलती है तो उसमें हमेसा इकाई का अंक पांच होता जैसे आप क्या करोगे 3 एक कंतीन, 3 पच्चे 15 अब 15 आ गया 5 सत्य 35 फिर आ गया इस प्रकार से हमें ऐसी सीरीज में हमेशा इकाईक आंक जो है 5 प्राप्त होता है तो 5 प्राप्त होगा हमें इकाईक आंक ठीक है अगला सवाल देखेंगे जैसे हमने लिखा 135 गुड़े में हम लिख दिया 170 अब आपको इकाईक आंक प्राप्त करना है कैसे हम इन संख्याओं की गुणा करेंगे तो जो है इकाईक आंक क्या आएगा तो जब किसी भी संख्या की गुणा हम 0 में कर देते हैं तो हमें हमेशा 0 ही प्राप्त होगा इसलिए यहां पे इस संख्या में का अंक एक हो जब किसी संख्या का इकाई का अंक एक हो ठीक है अब हम बात करते हैं घातों वाले अंकों की जैसे हमने लिखा यहां पे 4,3,2,1 और इसकी घाते हमने ऐसे लिख दी 432 अब हमने संख्या लिखी थी 4,321 और इसकी घाते थी 432 अब देखिए जब किसी भी संख्या का इकाई का अंक एक होगा और उसकी घाते कुछ भी हो गाते सम हो चाएं बिसम हो कितनी भी हो इसका इका ठीक है जैसे किसी जंख्या का इकाइक अंक एक है और उसकी घातें कितनी भी हों तो हमेशा उसका इकाइक अंक एक रहेगा इसी प्रकार से किसी भी जंख्या में जो है इकाइका अंक जीरो हो तो उसका भी घातें कितनी भी हों इकाइका अंक हमेशा जीरो ही रहेगा ठीक है इसी प्रकार से किजी भी जंख्या में इकाई का अंक पांच है इकाई का अंक पांच है तो घातें कितनी भी हों हमेशा इकाई का अंक पांच ही रहेगा इसी प्रकार से क्या करेंगे जब किजी भी जंख्या का इकाई का अंक छे है तो इसमें घातें कितनी भी हों सम ह तो हमेशा इकाई कांक छे ही रहेगा ठीक है चलिए भई अगला टॉफिक आपको बताते हैं क्या होता है जैसे हमारे पास चार और नौ जैसे चार और नौ इसमें थोड़ा डिफरेंस रहता है वो कैसे देखिए जब किसी भी संख्या का इकाई कांक चार होगा इकाई कांक चार होगा या किजी भी संख्या का इकाई कांक नौ होगा तो यहाँ पे हम घाते देखते हैं क्या देखते हैं घातें देखते हैं जैसे हमने लिख लिया इकाई कांक यहां चार है और यहां पे हम घातें देखते हैं समगात यह लिख देते हैं समगात और यह लिख देते हैं बितमगात यह हमने लिख दी है बितमगात जब इकाई कांक चार हो और उसकी घातें जैसे हमन ये लिख दी, ये लो भाई, ये समघात हैं, जब समघात होंगी, तो इकाई का अंक हमेशा छे होगा, इकाई का अंक हमेशा छे होगा, और किसी संख्या का इकाई का अंक चार है, और उसकी घातें बिजम हैं, बिजम घात में इकाई का अंक हमेशा, बिजम घात हमने अब कर तो इसमें हमेशा जो है इकाई कांक चार आएगा समझे मेरे प्यारे दोस्तों जैसे हमने बताया जब किसी संख्या का इकाई कांक चार होगा और उसकी घातें बिजम होंगी तो उसका हमेशा इकाई कांक जो होगा वो चार आएगा और जब उसकी घातें सम होंगी तो इकाई एकांक हमेशा छे आएगा ये कैसे आता है ये भी देख लीजिए जैसे हमने लिखा ये हमने चार लिखा चार की घात एक लिखा चार की घात एक बिसम संख्या है अब इसका हमने हल करेंगे तो चार एकन चार भाई हमने यही तो बताया जब बिसम घात होगी तो एकांक चार आगे बढ़ते हैं, चार का वर्ग कर दिया, भै चार की घाट सम आ गई, अब ये हो जाएगा, चार चक्कू, सोला, भै हमने यही तो बताया, सम घात में इकाइकांक 6 आ जाएगा, और आगे बढ़िए, चार की घात 3 यह भिसम हो गई, चार चक्कू, सोला, चक्कू कितना, च और ये लिख देते हैं बिजम घात अब देखिए यहां पर हमने आपको बता दिया जब इसकी सम घात होंगी तो इकाई का अंक हमेशा एक होगा जब सम घाते होंगी किदी भी संख्या का अंक नौ है और उसकी घाते सम है तो उसमें हमेशा एकाई का अंक एक होगा और अगर घातें बिजम है बिजम घात में इकाई का अंक हमेशा नौ होगा ठीक है?